हेलो फ्रेंड्स माई दिमेस तर्वन पठेल आज हम एडवांस मैथेमेटिक सब्जेक के अंदर कोडिनेट जोमेट्री चेप्टरन में एक टॉपिक दिखने वाले हैं यहां यूजिंग डिस्टंस फॉर्मिला पॉइंट को को लिनेर दिखाना है तो कैसे दिखाएंगे तो यहां A B प्लस B C is equal to A C हो जाता है तो यह तीनो कोईट को लिनेर हो जाता है तो इस टाइप का एक एक ऐग्जाम्मल हम देखने वाले हैं चलो दोस्तों एक्जांबल की शुरुवात करते हैं यूज करके डिस्टान्स बिट्वेंट एकुएट टू बी पोंट टू एकुएट एकुर्वात करते हैं here, here AX1Y1, AX1Y1 हमारा क्या है, 0-3, BX2Y2, BX2Y2, BX2Y2 हमारा क्या है, 1-2, and CX3Y3, हमारा है, 10-7, तो हम पहले, distance between A to B, find करेंगे, तो distance between A to B, तो now, distance between A to B, तो therefore AB, AB is equal to, हमारी formula है, X1-X2 whole square, plus Y1-Y2 whole square, X1-X2 whole square, plus Y1-Y2 whole square, तो इसका distance हम निकालते हैं, क्या होता है, X1 हमारा है 0, और X2 हमारा है 1, 0-1 whole square, plus Y1, Y1-3 है, तो minus 3, और यहाँ Y2-2, तो minus minus plus 2 होता है, तो plus 2 whole square, तो यहाँ इसका solution होता है, तो minus 1 whole square, plus यहाँ भी minus 1 whole square होता है, तो plus 1, plus 1, is equal to 2, root 2, तो हमको यहाँ AB मिला, therefore AB is equal to root 2, AB हमको क्या मिला, और root 2 मिला, तो इस तरशे हम BC भी find out कर सकते हैं, तो now BC, now BC, BC is equal to, हमारी formula क्या हो सकते हैं, BC is equal to, X2-X3 whole square, plus Y2-Y3 whole square, तो यहाँ लिखेंगे, X2-X3 whole square, plus Y2-Y3 whole square, तो इसका simplification करते हैं, X2 is equal to 1 है, और X3 is equal to 10, तो 10 whole square, plus Y2, Y2 is equal to minus 2 है, और Y3 is equal to 7 है, तो minus 7 हो सकते हैं, तो इसका solution होता है, minus 9, और minus 9, तो 81 प्लस 81, तो यह हमारा है, 2 times 81, 162 होता है, तो 162, तो 81 into 2, क्यों ऐसा लिया है, तो हमको 81 का square root मिलता है, तो 81 का square root क्या मिलता है, 9 मिलता है, तो 9 root 2, तो हमको यहाँ BC भी मिला, तो therefore BC is equal to 9 root 2, तो AC is equal to, तो AC is equal to, क्या formula हमारी बनेंगे, AC is equal to x1 minus x3 whole square plus y1 minus y3 whole square, तो यहाँ लिखेंगे, x1 minus x3 whole square plus y1 minus y3 whole square, y1 minus y3 whole square, तो x1 हमारे क्या है, यह 0 है, तो यहाँ 0 minus x3 10 है, तो 10 whole square plus y1 minus 3 है, minus 3 और y3 7 है, तो minus 7 whole square, तो इसका solution क्या होता है, minus 10 whole square plus, यहाँ भी minus 10 होता है, minus 10 whole square, तो 100 plus 100, तो 200 होता है, लेकिन यहाँ लेकिने, 2 times 100, तो 100 का square root होता है, तो 100 का square root 10 होता है, तो 10 root, तो ac is equal to, therefore ac is equal to 10 root, तो हमको यहाँ क्या मिलता है, हम ab, bc और ac के पर से क्या हम ले सकते हैं, तो यहाँ ab is equal to root होता है, bc is equal to 9 root होता है, और ac is equal to 10 root होता है, तो यहाँ दोनों का हम addition करते हैं, तो ab plus bc is equal to, हमको ac मिलता है, तो here, therefore, ab plus bc is equal to ac मिलता है, आप यहाँ कर सकते, ab is equal to क्या है, root 2 होता है, bc is equal to क्या है, 9 root 2 होता है, तो is equal to हमको यहाँ मिलता है 10 root 2, क्या मिलता है 10 root 2, तो हम दोनों का addition करते हैं, तो third side, ac is equal to 10 root 2 मिल जागा है, तो therefore, हम लिख सकते हैं, यह तीनों point क्या है, को लिनेर, therefore, a, यह क्या है, 0-3, 0-3, b हमारा क्या है, b हमारा है, 1-2, n, c हमारा क्या है, 10c1, 10c1, r o-linear, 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 तो इस तरह से हम पुरा example कर सेकते हैं, thanks for it.